हेलो स्टूडेंट्स, इस वीडियो में हम देखेंगे भाषा किसे कहते हैं और इसके कितने भेद हैं। तो भाषा का ये परिभाषा देखते हैं क्या है भाषा। जैसे यहाँ भाषा का परिभाषा दिया गया है, भाषा वह माध्यम या साधन है जिसके द्वारा मनुष्य अपने भाव विचारों को बोलकर या लिखकर दूसरे तक पहुंचाता है और सुनकर या पढ़कर ग्रहण करता है, उसे भाषा कहते हैं। तो इसका स्पष्ट डिफिनीशन यही है, जैसे हम अपने भाव को, विचार को, कोई भी भाव विचार है दूसरे तक बोलकर या लिख कर पहुंचाते हैं और वह सुनकर या पढ़कर ग्रहण करता है, वही कहलाता है भाषा। तो इतना कंप्लीट हो गया होगा। और मनुष्य अपने भाव विचारों को परस्पर आदान प्रदान यानी शेयर करता है दूसरे तक अपने बात को, बोल कर करे तब या लिख कर करे तब, यही कहलाता है भाषा। और भाषा के दो प्रकार हैं, यहाँ भाषा के प्रकार दिया गया है। तो भाषा के दो प्रकार है, एक लिखित है और एक मौखिक है। तो लिखित पहले मौखिक भाषा देखते हैं हम। मौखिक भाषा क्या है, इसका डिफिनीशन देखिएगा यहाँ से यहाँ तक। भाषा के जिस रूप से मनुष्य अपने भाव विचारों को बोलकर प्रकट करता है और सुनकर ग्रहण करता है, वह मौखिक भाषा कहलाता है। जैसे मौखिक भाषा मानव के मूल भाषा है। मौखिक भाषा की इकाई ध्वनि होती है। जैसे मौखिक से मतलब मुंह से कोई भी भाषा को हम बोल करके, सिर्फ बोल करके वो दूसरों तक पहुंचाए और वह सुन करके ग्रहण करे, यही कहलाता है मौखिक भाषा। जैसे इसको क्या बोला जाता है, मौखिक भाषा मानव के मूल जो होता है, ये मूल भाषा है। मौखिक भाषा की इकाई ध्वनि होती है। जैसे एग्जाम्पल में देखते हैं, यहाँ पे एग्जाम्पल है, या एग्जाम्पल एग्जाम्पल दिया गया है, जैसे आपस में बात करना। तो ये सिर्फ हम बात किससे कर सकते हैं, बोल करके ही। भाषण देना, कोई भी भाषण दे रहे हैं, वाद विवाद करना, बोलकर अपने विचार को प्रकट करना आदि सब मौखिक भाषा के उदाहरण हैं। तो आई इसको समझ में आया होगा। और दूसरी देखती है लिखित भाषा, देखते हैं दूसरा क्या है, लिखित भाषा क्या है। जैसे लिखित भाषा देखते हैं, भाषा के जिस रूप से हम अपने भाव व विचारों को लिखकर अभिव्यक्त करते हैं, वह पढ़कर ग्रहण करते हैं, वह लिखित भाषा कहलाती है। जैसे कोई भी अपना भाव विचार हो गया, उसको हम लिख कर दूसरे तक पहुंचाते हैं और जो दूसरे दूसरा जो है वो पढ़ कर ग्रहण कर लेता है, वही कहलाता है लिखित भाषा। लिखित भाषा को हम अस्थायी रूप भी कहते हैं। जैसे लिखित भाषा जो है वो अस्थायी रूप माना जाता है, इसका क्षेत्र सीमित होता है। लिखित भाषा मौखिक भाषा या मौखिक ध्वनियों के लिए निश्चित किए गए चिन्हों द्वारा विकसित होती है। यहाँ पे जो है लिखित भाषा मौखिक ध्वनियों के लिए निश्चित किए गए चिन्हों द्वारा विकसित होती है। अब एक और भाषा की डिफिनीशन देखते हैं यहाँ पे।
जैसे क्या है, यहाँ देखिए भाषा के डिफिनीसन यहाँ से यहाँ तक, यहाँ से यहाँ तक। भाषा को मनुष्य के बौद्धिक विकास की सीढ़ी मानी जाती है। जैसे भाषा को क्या मानी जाती है, मनुष्य का बौद्धिक विकास, यानी इससे बुद्धि का इम्प्रूवमेंट होता है। इसे वह अपनी सुविधा अनुसार विभिन्न तरीकों में काम, विभिन्न तरीकों से काम में लेता है। जब जिसका ज़रूरत पड़े उसी के अनुसार, जैसे कोई भी कहीं इंग्लिश बोलना हो, कहीं हिंदी बोलना हो, कहीं मराठी, तो उसके अनुसार ये अपना यूज करता है जो भी। और भाषा इन तरीकों के कारण इसके कई प्रकार विकसित हो जाते हैं। जैसे इसमें देखते हैं भाषा के इसमें चार प्रकार हैं। जैसे एक है मातृभाषा, राष्ट्रभाषा, राजभाषा और मानक भाषा। मातृभाषा से यह स्पष्ट होता है कि जो भाषा हम अपने परिवार और अपने माँ से सीखते हैं वही कहलाता है मातृभाषा। और दूसरा है रा, राष्ट्रभाषा, जो पूरे देश में भाषा बोली जाने वाली भाषा को हम लोग राष्ट्रभाषा कहते हैं। राजभाषा जो हो गया अपने राज्य में बोला जाता है, जो भी भाषा हो उसको हम राजभाषा कहते हैं। तो यहाँ देखते हैं, एक नंबर है मातृभाषा। मातृभाषा क्या है, यहाँ से यहाँ तक। जैसे माता अथवा परिवार के द्वारा सीखी गई भाषा को हम मातृभाषा कहते हैं। मातृभाषा का संबंध माँ से होता है। जैसे मातृभाषा का संबंध क्या है, माँ से होता है। यहाँ से यहाँ तक देखिए, भाषा सीखने की दृष्टि से माँ जिस भाषा में बोलती है बच्चा भी उसी भाषा में बोलता है। जैसे कोई भी बात अगर माँ जो बचपन में सिखाती है वही मतलब अनुकरण जो भी करती है वो हम लोग कोई भी बच्चा अपना सीख जाता है। जैसे क्योंकि उनके अनुकरण द्वारा भाषा सीखी जा सकती है, मतलब माँ के अनुकरण द्वारा भाषा सीखी जा सकती है, अतः वह उसे जल्दी ही सीखता है। यही कहलाता है मातृभाषा। तो समझ में आया होगा, जैसे माता और परिवार से के द्वारा जो सीखी गई भाषा को हम लोग मातृभाषा कहते हैं। दूसरा है रा, राष्ट्रभाषा। राष्ट्रभाषा से यही स्पष्ट होता है, जैसे राष्ट्रीय भाषा क्या है, हिंदी है। तो पूरे देश में जो भी भाषा बोली या समझी जाती है और पूरे देश को जोड़ने का काम करती है वही भाषा कहलाती है राष्ट्रभाषा। जैसे यह देश की संपर्क भाषा भी है, यहाँ देखिए यह देश की संपर्क भाषा है। हिंदी पूरे देश में बोली जाती है, हिंदी जो है पूरे देश में बोली जाती है, समझी व प्रयोग में लाई जाती है यहाँ पे। अतः हिंदी जो है वो राष्ट्रभाषा हो गया। संसार के प्रत्येक देश की अपनी राष्ट्रभाषा होती है। जैसे कोई भी संसार पूरे दुनिया में अपने अपने देश में अलग अलग प्रकार के मतलब राष्ट्रभाषा होती है। जैसे इंग्लैंड में अंग्रेजी इसको राष्ट्रभाषा माना गया है, रूस की रूसी भाषा हो गया और फ्रांस की फ्रेंच हो गया इत्यादि। यहाँ पे तो यही कहलाती है मतलब राष्ट्रभाषा। और दूसरा है राजभाषा। राजभाषा क्या होता है? जैसे राजकीय कार्यों व कार्यालयों में कार्य करने के लिए हम काम में ला, लाते हैं, वही भाषा कहलाती है मतलब राजभाषा। जैसे कोई भी राजकीय काम में, कोई भी अपने राज्य में जो जो भी कार्य में या कार्यालयों में कोई भी ऑफिशियल वर्क में जो यूज होता है, उसी को हम लोग राजभाषा कहते हैं। जैसे सरकारी पत्र व्यवहार, ये सरकारी पत्र किससे? राजभाषा के द्वारा ही लिखा जाता है अपने राज्य के लिए। कार्यालय पत्र व्यवहार यानी ऑफिशियल लेटर जो होता है वो राजभाषा के द्वारा ही लिखा जाता है। आदेश, कोई भी हम आदेश के लिए या अनुमति के लिए कोई भी लेटर लिखते हैं वो सब राजभाषा के अनुसार ही लिखते हैं। जैसे अनुदेश, निर्देश आदि, ये सभी क्या है जो दिए गए वह राजभाषा ही होती है। जैसे भारतीय संविधान में, यहाँ पे देखिए, भारतीय संविधान में राजकाज के संचालन हेतु बाईस भाषाएँ स्वीकृत की गई है। जैसे बाईस भाषा है। संविधान की आठवीं अनुसूची में सम्मिलित भाषा है। जैसे संविधान जो लिखा गया है वो बाईस भाषा में लिखा गया है, ट्वेंटी टू। तो यहाँ देखिए कौन कौन है, हिंदी है फर्स्ट तो हिंदी है, पंजाबी, उर्दू, तमिल, तेलुगु, कन्नड़, मलयालम, कश्मीरी, बंगाली है, डोगरी, मराठी, गुजराती, कोंकणी, बोडो, संथाली, नेपाली, मैथिली, सिंधी, संस्कृत, उड़िया, मणिपुर और असमिया, भोजपुरी आदि। मतलब यह बाईस भाषा संविधान में स्वीकृत की गई है। और यहाँ देखते हैं अब चौथा है मानक भाषा। मानक भाषा क्या होता है, देखिए यहाँ पे मानक भाषा का परिभाषा दिया गया है। जैसे भाषा व्याकरण समस्त भाषा मानक भाषा कहलाती है। जैसे व्याकरण के अनुसार जो हम हिंदी व्याकरण में जो भी भाषा पढ़ते हैं या कोई भी व्याकरण हो, उसके अनुसार जो भी भाषा का यूज किया जाता है या प्रयोग में लाया जाता है वह कहलाता है मानक भाषा। यह सुनिश्चित वर्ग द्वारा प्रयोग में लाई जाती है। जैसे पुस्तकों व समाचार पत्रों अथवा पत्रिकाओं की भाषा मानक भाषा कहलाती है। कोई भी किताब की जो भाषा होती है वह मानक भाषा होती है। व्याकरण के अनुसार जो भी हो वह मानक भाषा कहलाती है। तो आई होप ये वीडियो आपको पसंद आया होगा और समझ में आया होगा। तो आज के लिए बस इतना ही, धन्यवाद।